भी बोलते हैं तो कुछ लोगों का कहना है नैंटीन्स के किंग क्यों नहों नैंटीन्स में इनका ही तो जलवा था जी हाँ दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने जाड़ है कुमार सानू के बारे में आप लोगों में बहुत सारे लोग जानते होंगे कि वो नैंटीन्स में पहला अपना बॉलिवोड सॉंग स्टार्ट की है लेकिन मैं आपको बता दू नैंटीन्टीन्टीन्स में ही जब उनका एज ट्वेंटीफाइब था तब ही वो पहला बॉलिवोड सॉंग आ लिए चलिए अब सुनाते हैं के वो सॉंग जब उनका एज ट्वेंटी एट यर्स था दोस्तों मैं आपको बता दू कुमार सानू उस टाइम कि शूरदा के जादे सॉंग रिमेक बनाते थे तो चलिए सुनते हैं नैंटीन्टीन्स के वो सॉंग जब उनका एज ट्वेंटीन्स था आये अब सुनाते हैं नैंटीनेटीन्स के वो सॉंग जब उनका एज ट्वेंटी एर्स था चलिए अब सुनते हैं मैं जदूगर है मेरा नाम भोगा हम मुझ जैसा नहीं कोई होगा अब दोस्तों 1990 में तो आपको कहना ही नहीं है यहीं से उनका बॉलिवूड में प्लेबैक सिंगर में पहला कदम स्टार्ट हुआ क्या हुआ जो एक दिन तूठ गरा क्या हुआ जो एक दिन तूठ गरा अब तेरे दिन जिनेंगे हूँ चलिए आप सुनते हैं 1991 के वो संग जीए तो जीए ऐसे बिन आपके जीए तो जीए ऐसे बिन आपके लगता नहीं दिल कहीं बिन आपके चलिए अब सुनते हैं 1992 के वो संग जब उनका एस 34 यर्स था आइए अब सुनते हैं 1993 के वो संग जब उनका एस 35 यर्स था आइए अब सुनते हैं 1994 के वो संग जब उनका एस 36 यर्स था जीता था जिसके लिए जिसके लिए मरता था एक ऐसी लड़की थी जिसे मैं प्यार करता था आइए अब सुनते हैं 1995 के वो संग जब उनका एस 37 यर्स था आइए सुनते हैं एक मेलोडी संग जब उनका एस 96 में 38 यर्स था चलिए सुनते हैं एक प्यारा सा संग जब उनका एस 97 में 39 यर्स था आइए सुनते हैं 1998 के वो सुपर हिट संग जब उनका एस 40 यर्स था चलिए अब सुनते हैं 1999 के वो सुंग जब उनका एस 41 यर्स था आइए सुनते हैं 2000 के वो सुपर हिट संग जब उनका एस 42 यर्स था आइए अब सुनते हैं एक मेलोडी संग जब उनका एस 2001 में 43 यर्स था आइए सुनते हैं 2002 के वो सुपर हिट संग जब उनका एस 44 यर्स था आइए सुनते हैं 2003 के वो सुपर हिट संग आइए सुनते हैं 2004 के वो सुपर हिट संग जब उनका एस 46 यर्स था उस लड़की पे दिल आया है जिसने मुझे सताया है आइए सुनते हैं 2005 के सुपर हिट संग जब उनका एस 47 यर्स था दोस्तों मैं आपको बता दू 2005 के बाद उनको बॉलिवोड में बहुत कम संग मिलने लगा पाद इके दुख के बॉलिवोड संग मिले और कुछ-कुछ वो एल्बम बनाते रहें तो चले सुनाते हैं 2006 के वो संग जब उनका एस 48 यर्स था आए सुनते हैं 2007 के वो संग जब उनका एस 49 यर्स था चले अब सुनते हैं 2008 के वो संग जब उनका एस 50 यर्स का हो गया चले अब सुनते हैं 2009 के वो संग जब उनका एस 51 यर्स था आए सुनते हैं 2010 के वो संग जब उनका एस 52 यर्स था चले अब सुनते हैं 2011 के वो संग जब उनका एस 53 यर्स था आए अब सुनते हैं 2012 के वो संग जब उनका एस 54 यर्स था तेरी अदादा लगती है का तिल चले अब सुनते हैं 2013 के वो संग जब उनका एस 55 यर्स था सागर सी तेरी आँखों में मेरी चाहत की गहराई है आए अब सुनते हैं 2014 के सुपर हिट संग चले अब सुनते हैं 2015 के सुपर हिट संग जब उनका एस 57 यर्स था आई अब सुनते हैं 2016 के वो संग जिन है हम चाहे दिल से चलिए अब सुनते हैं 2017 के वो सुपर हिट संग जब उनका एज 59 येर्स का था दिल भी है और दर्द भी चलिए सुनते हैं 2018 के सुपर हिट संग जब उनका एज 60 येर्स था आए सुनते हैं 2020 के सुपर हिट संग जब उनका एज 62 एर्स था चलिए अब सुनाते हैं 2021 के वो संग जब उनका एज 63 एर्स का था चलिए अब सुनाते हैं 2022 के वो संग जब उनका एज 64 एर्स का हो गया आए अब सुनाते हैं 2023 का वो संग जब उनका एज 65 एर्स का हो गया तो दोस्तों ये था कुमार सानु के 1983 में जब उनका एज 25 एर्स था अब 2023 में जब उनका एज 65 एर्स है इनके बीच में सारे सौंग्स और उनके सारे वाइस हम आपको सुनाए हैं दोस्तों अगर आप सानुदा के फैन है तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा और कमेंट्स करेगा कि अगला वीडियो आप कि सिंगर का देखना चाहते हैं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में